हेलो एवरीवन, मैं फिर से आ गया हूं आपके सामने माइक्रो economics के प्रीवियस ईयर को क्वेश्चन को लेके। जो बच्चे बिहार बोर्ड के हैं और जो माइक्रो economics पढ़ते हैं उनके सामने जो बिहार बोर्ड का जितना सारा प्रीवियस ईयर का पूछा गया क्वेश्चन है, स्पेशली ये जो हम एमसीक्यू सेशन अभी करेंगे वो स्पेशली बिहार बोर्ड के बच्चों के लिए जो इस बार एग्जाम नहीं है, एग्जाम दे रहे हैं बिहार बोर्ड का, उसके लिए सारे क्वेश्चन है। मेरा इसका कराने के पीछे ये मोटिव है कि जितना भी बिहार बोर्ड में पूछा गया क्वेश्चन है एग्जामिनेशन में, उस सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को हम लोग एमसीक्यू कर लें, ताकि आपके एग्जाम में जो है सारा क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो सके। और ये मेरा मोन मोटिव है उसमें, क्योंकि बिहार बोर्ड में जो है 50 एमसीक्यू होता है और अगर आप उसको अच्छे से स्कोर कर लेते हैं उस 50 एमसीक्यू को, तो आपका जो है स्कोरिंग बढ़िया हो जाता है, क्योंकि एमसीक्यू में मार्क्स कटता नहीं है और एमसीक्यू में फुल का फुल मार्क्स आता है। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट करेंगे एमसीक्यू का सेशन, जिसमें कि आज हम लोग शुरू के तीन चैप्टर का एमसीक्यू करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट करके डेली जो है आपके सामने एमसीक्यू का सेशन तीन चार दिन लगातार आएगा माइक्रो का। उसके बाद चार दिन पाँच दिन फिर मैक्रो का आएगा, जिसमें हम लोग पूरे सीरीज में माइक्रो और मैक्रो का पूरा जो है एमसीक्यू कर लेंगे। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं माइक्रो की economics के फर्स्ट चैप्टर का, इंट्रोडक्शन चैप्टर का कुछ एमसीक्यू, जितना सारा एग्जामिनेशन में आपका प्रीवियस ईयर में पूछा गया है उस सारे एग्जामिनेशन के क्वेश्चन को। तो चलिए इंट्रोडक्शन चैप्टर को लेके हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलिए देखिए आपके स्लाइड के सामने ये रहा क्वेश्चन। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि माइक्रो economics इंक्लूड्स, कि माइक्रो economics जो है वो माइक्रो economics जो है वो किस चीज को इंक्लूड करता है। तो आपको पता होगा माइक्रो economics जो है वो हम लोग जब हम लोग स्मॉल यूनिट का स्टडी करते हैं, जब हम लोग छोटे लेवल पे किसी इकोनॉमिक प्रॉब्लम या इकोनॉमिक इशू का स्टडी करते हैं तो हम लोग उसको हम लोग माइक्रो economics में डील करते हैं। तो देखिए इसमें क्या क्या है। पहला है ऑप्शन इंडिविजुअल यूनिट का, दूसरा ऑप्शन है स्मॉल यूनिट का, तीसरा ऑप्शन है इंडिविजुअल प्राइस डिटर्मिनेशन का, और option D all of the above. तो बताइए बच्चों इसमें से ऑप्शन जो होगा आपके सामने तीनों बात कर रहा है, स्मॉल स्केल पे, इंडिविजुअल यूनिट पे और माइक्रो लेवल पे। तो देखिए माइक्रो लेवल पे इंडिविजुअल, तो ये माइक्रो का है, स्मॉल का मतलब माइक्रो, इंडिविजुअल प्राइस डिटर्मिनेशन का मतलब ये तीनों माइक्रो कॉन्सेप्ट। तो इसका सही ऑप्शन जो होगा, ये आपका सही ऑप्शन जो है ऑप्शन डी है, कौन सा, all of the above answer. चलिए question number two, question number two है कंज्यूमर बिहेवियर is studies in. तो कंज्यूमर बिहेवियर आप पढ़े होंगे, कंज्यूमर यहाँ पे हम लोग कंज्यूमर के बिहेवियर को जो जिसमें आप थ्योरी ऑफ कंज्यूमर बिहेवियर पढ़े हैं, जिसमें हम लोग कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के बारे में पढ़ते हैं, वो माइक्रो economics का ही स्टडी करते हैं उसमें हम लोग। तो पूछ रहा है कि कंज्यूमर बिहेवियर is studied in, तो कंज्यूमर बिहेवियर को हम लोग किसमें स्टडी करते हैं? पहला पूछ रहा है ऑप्शन माइक्रो economics में, दूसरा इनकम थ्योरी में, तीसरा इन macroeconomics और D none of the above. तो इसका सही आंसर जो है वो माइक्रो economics है, बाकी ये दोनों ऑप्शन जो है वो गलत है। इसका सही ऑप्शन जो है ये माइक्रो economics है, ठीक है, option number three.
Question number three, which of the following studied under micro economics. फिर से वही क्वेश्चन, रिपीटेशन उसका, कि माइक्रो economics में किस चीज का स्टडी करते हैं। तो या तो वो इंडिविजुअल है या स्मॉल है या सिंगल है, मतलब छोटे पैमाने पे है, तो उसका स्टडी हम लोग माइक्रो economics में करते हैं। पहला है इंडिविजुअल यूनिट, दूसरा, दूसरा बात कर रहा है इकोनॉमिक एग्रीगेट के बारे में, तीसरा कर रहा है नेशनल इनकम के बारे में। तो इंडिविजुअल के बेस पे जो स्टडी करते हैं उसी को माइक्रो economics बोलते हैं। तो देखिए इंडिविजुअल ऑप्शन नंबर ए सही है। ऑप्शन नंबर पांच, which of the following studied under macroeconomics. A का मतलब होता है एग्रीगेट, ए का मतलब एग्रीगेट मतलब हम लोग जब ब्रॉड लेवल पे बात करते हैं, पूरे economy एज ए होल बात करते हैं, तो उसको हम लोग macroeconomics में स्टडी करते हैं। तो ऑप्शन देखिए उसका पहला है नेशनल इनकम, दूसरा है फुल एम्प्लॉयमेंट, तीसरा है टोटल प्रोडक्शन और D on all of the above. इसका मतलब चारों जो है एग्रीगेट के बारे में बात कर रहा है। नेशनल इनकम का मतलब पूरे देश का आय, दूसरा फुल एम्प्लॉयमेंट का मतलब पूरे economy में जितना एम्प्लॉयमेंट है उसके बारे में, ऑप्शन नंबर थ्री है टोटल प्रोडक्शन, मतलब हमारी economy में जितना भी गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होता है उसी को हम लोग बोलते हैं टोटल प्रोडक्शन। इसका मतलब ऑप्शन कौन सा है इसका सही? All of the above, option number D. Question number six, which of the following is a branch of microeconomics. Microeconomics का कौन सा ब्रांच है? तो इंडिविजुअल के बारे में जो बात करेगा उसी को माइक्रो economics बोलते हैं। Option number A production price determination, option number B factor price determination, option number C economic welfare. तो तीनों है इसमें से। देखिए शुरू का तो दो ही है जिसमें हम लोग प्रोडक्शन के बारे में पढ़ते हैं माइक्रो economics में। प्राइस डिटर्मिनेशन का मतलब डिमांड सप्लाई जहां मैच करता है उसी को बोलते हैं प्राइस डिटर्मिनेशन, और सी इकोनॉमिक वेलफेयर। तो इसका ऑप्शन सही क्या होगा? All of the above. Which of the following is a source of production. आपको पता है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन आप पढ़े हैं, जिसका आपको हम चार सोर्स बताए, कौन कौन सा? लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर। चारों सोर्स जो है उस चारों सोर्स को हम लोग कहते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। तो देखिए इसमें से कौन कौन सा है। पहला लैंड मिल गया आपको, लेबर मिल गया, कैपिटल मिल गया, इसका मतलब तीनों है, तो इसका सही आंसर जो है ये ऑल ऑफ the above होगा। इसका यहाँ सही answer all of the above. कौन सा है? सात number, micro which means small belongs to. आपको पता होगा कि माइक्रो और मैक्रो जो है वो दोनों जो है किस वर्ड से बना है? Greek word. Micro Greek word का मतलब होता है क्या? इंडिविजुअल, और मैक्रो ग्रीक वर्ड का मतलब होता है एग्रीगेट, जिसका मतलब होता है लार्ज लेवल पे, और माइक्रो का मतलब छोटे लेवल पे। तो किस वर्ड से बना है ये? ग्रीक वर्ड से। क्वेश्चन नंबर आठ कहता है which economics divided economics into two branches of micro and macro on the basis of economic activity. तो कह रहा है कि कौन सा economics जो है जो कि economics को जो है दो बेसिस पे बांटा था, एक माइक्रो और एक मैक्रो। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन है? तो माइक्रो और मैक्रो जो है उसको दो बेस पे बांटने वाला जो economics का नाम था उसका नाम था Ragnar Frisch. Who said economics is the science of wealth. कह रहा है कि किसने कहा था कि economics जो है वो साइंस ऑफ वेल्थ है। तो economics जो है साइंस ऑफ वेल्थ का डेफिनेशन जो दिया गया था, जिसको हम लोग फादर ऑफ economics बोलते हैं, फादर ऑफ economics जो कि क्या, कौन थे? ये adam smit थे। adam smit, कौन सा ऑप्शन सही है इसमें? Adam Smith. Who gave the concept of limited resource and unlimited wants? तो लिमिटेड रिसोर्स और अनलिमिटेड वांट्स के बारे में जो economics को डिफाइन करने वाले इकोनॉमिक्स थे वो रॉबिन्स थे, जिन्होंने economics को डिफाइन किया था कि economics जो है वो स्टडी करता है कि आपके पास जो लिमिटेड रिसोर्स है और आपके पास अनलिमिटेड ह्यूमन वांट्स है, उस दोनों के बीच का कॉम्बिनेशन बना के हम लोग रिसोर्सेज को इस प्रकार से यूज करें ताकि हम मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन गेन कर सकें। तो उसका जो दिया गया था वो किसके द्वारा दिया गया था? लिमिटेड रिसोर्स और अनलिमिटेड वांट्स, इसका कॉन्सेप्ट जो है रॉबिन्स के द्वारा दिया गया था। Which of the following economic activity included in the subject matter of economics? Correct, कौन सा इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है जिसको हम लोग economics के सब्जेक्ट मैटर में लेते हैं? पहला कह रहा है economic activity related to unlimited human wants, सही है ये। दूसरा economic activity related to limited, ये गलत, यहाँ ये गलत टाइपिंग है, ये पे टाइपिंग मिस्टेक है, ये होना चाहिए रिसोर्स, लिमिटेड रिसोर्स, एक सेकेंड, ये लिमिटेड रिसोर्स होना चाहिए, लिमिटेड रिसोर्स, ये टाइपिंग मिस्टेक है, ये वांट्स नहीं होना चाहिए, ये रिसोर्सेज होना चाहिए। तो economics में लिमिटेड रिसोर्सेज और अनलिमिटेड ह्यूमन वांट्स का स्टडी किया जाता है, तो ये भी सही है, economic activity related under unlimited wants. दूसरा है economic activity related under limited resources, तो दोनों ऑप्शन सही है, इसका सही आंसर होगा both A and B. Who who was the father of economics? कौन था फादर ऑफ economics जो फर्स्ट बार economics को डिफाइन किया, जिसका नाम था adam smit. वो बोले थे कि economics जो है वो धन का विज्ञान है, economics is the science of wealth, तो ये सही ऑप्शन है adam smit. Who gave the definition of economics related to welfare? आपको चार डेफिनेशन अगर याद होगा तो इसमें सारा क्वेश्चन बन जाएगा। पहला डेफिनेशन जो कि दिया गया था adam smit के द्वारा, जो बोले थे कि economics जो वो साइंस है, साइंस ऑफ वेल्थ है, मतलब धन का विज्ञान है। दूसरा डेफिनेशन अल्फ्रेड मार्शल के द्वारा दिया गया था, वो बोले थे कि economics जो है सिर्फ धन का विज्ञान ही नहीं है, लोगों का वेलफेयर भी किया जा सकता है उससे। देखिए तो क्या पूछ रहा है, वेलफेयर के बारे में पूछा ना क्वेश्चन में कि economics जो है वो वेलफेयर भी कर सकता है, पैसे के थ्रू लोगों का भलाई भी हो सकता है, सिर्फ पैसे से पैसा नहीं कमाया जा सकता है। तो कह रहा है economics रिलेटेड टू वेलफेयर, तो भलाई के बारे में बात करने वाला जो इकोनॉमिक्स था उनका नाम था अल्फ्रेड मार्शल। तो देखिए इसमें मार्शल है ऑप्शन बी नंबर, कि अल्फ्रेड मार्शल जो बोले थे कि economics जो है वो वेलफेयर साइंस है। चलिए ऑप्शन आगे कह रहा है the word micro was firstly use by, the word micro, micro किसके द्वारा फर्स्ट बार यूज किया गया था? ऑप्शन ए मार्शल, दूसरा बॉल्डिंग, तीसरा क्रिन्स और डी कीन्स तीसरा, और डी जो है रैगनर फ्रिश। तो इसका सही ऑप्शन जो है रैगनर फ्रिश होगा, जो कि economics को जो है फर्स्ट बार माइक्रो और मैक्रो को दोनों को यूज किए थे।
Question number 16, according to whom economics is the science of human. अभी तुरंत बताया हम कि ह्यूमन वेलफेयर के बारे में जो है बात करने वाले हैं, जिसका नाम था अल्फ्रेड मार्शल। तो देखिए तो इसमें से कौन सा है, ऑप्शन ए नंबर सही है, Alfred Marshall. Which of the following is not a factors of production? Factors of production चार होता है, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर। कौन कौन है इसमें? लैंड है, लेबर है, कैपिटल भी है, इसका मतलब ये नहीं है, यही ना। तो ऑप्शन कौन सा होगा? ये सही ऑप्शन ये है, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर चारों होता है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। तो ऑप्शन नंबर सही कौन सा है? Money. Which of the following studied under micro economics? किसमें स्टडी किया जाता है माइक्रो economics में? इंडिविजुअल के बारे में, स्मॉल के बारे में, उसी को माइक्रो economics बोलते हैं। देखिए individual family, individual firm, individual industry, तो ऑल ऑफ the above इसका आंसर होगा। The subject matter of economics being studied under which branches? तो economics को ब्रांच है दो को, एक माइक्रो और एक मैक्रो, दोनों आपको पता है हम कितना बार पढ़ा चुके हैं। तो माइक्रो मैक्रो दोनों देखिए तो ऑप्शन में है, तो एबव टू होगा दोनों ऑप्शन, माइक्रो में भी और मैक्रो में भी। फिर आ गया कि वेलफेयर का जो डेफिनेशन कौन दिए थे? वेलफेयर का डेफिनेशन देने वाले थे Alfred Marshall. Who said the economics is sometime positive science and sometime normative science? तो ये जो बताए थे कि समटाइम जो है economics कभी कभी पॉजिटिव साइंस, जिसको हम लोग पॉजिटिव economics बोलते हैं, और नॉर्मेटिव साइंस का मतलब जिसको हम लोग नॉर्मेटिव economics बोलते हैं, वो जो दिए थे उनका नाम था economics का Friedman. Which economics first use the words micro and macro in in economics? अभी हम बताए थे आपको इससे पहले कि जो है रैगनर फ्रीज जो है वो बताए थे कि माइक्रो और मैक्रो के ब्रांच को economics को दो भाग में ब्रांच, जिसका नाम था रैगनर फ्रीज। 22 number scope of economics micro economics is, तो माइक्रो economics में हम लोग price determination, individual demand, individual supply, इसी के बारे में पढ़ते हैं। ऑप्शन नंबर ये पूछ रहा है price determination, option product production determination, option number D distribution and efficiency in application of factors of production. तो इसका सही ऑप्शन कौन सा होगा? डी। चलिए चैप्टर वन खत्म हो गया आपका, इंट्रोडक्शन चैप्टर, जिसमें तेईस क्वेश्चन था, जिस तेईस क्वेश्चन में आप ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन कर लिए। अगर आप ये सारे क्वेश्चन चैप्टर वन का कर लेते हैं, इसको चैप्टर इंट्रोडक्शन चैप्टर से एमसीक्यू जो है दो से तीन आ जाता है एग्जाम में, तो आपका तीन नंबर दो नंबर कहीं नहीं गया है अगर आप सारे क्वेश्चन को कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट चैप्टर पे चलते हैं, और नेक्स्ट चैप्टर हमारा सेंट्रल इकोनॉमिक प्रॉब्लम था और उसका एमसीक्यू करते हैं हम लोग। चलिए option question number one, on the basis of structure of economic problem has been installed, कि इकोनॉमिक स्ट्रक्चर जो है जिसका उस बेस पे हम लोग देखिए उसका ऑप्शन दिया हुआ है on which base structure of economic problem has been installed, किस बेसिस पे जो है हमारी economy का इकोनॉमिक प्रॉब्लम इंस्टॉल्ड है। पहला है अनलिमिटेड वांट्स, दूसरा है लिमिटेड रिसोर्स।
प्रॉब्लम ऑफ चॉइस इसको बोलते हैं, जिसमें लिमिटेड रिसोर्स के बारे में बात किया जाता है, अनलिमिटेड ह्यूमन वांट्स के बारे में बात किया जाता है, और रिसोर्स का ऑल्टरनेटिव यूज भी है। तो उसमें से दो ऑप्शन है आपके पास, पहला कहता है अनलिमिटेड वांट्स है और लिमिटेड रिसोर्स है, इसका मतलब दोनों ऑप्शन सही है, तो बोथ ए एंड बी ऑप्शन सही है इसका, ठीक है, ये भी सही है, ये भी सही है। Which of the following statement is true, कह रहा है कौन सा जो है इसमें से स्टेटमेंट ट्रू है। आपको पता है ह्यूमन वांट्स जो है वो इनफाइनाइट है, अनलिमिटेड कहते हैं उसको, रिसोर्स का लिमिटेशन है, और तीसरा ऑप्शन है हमारे पास स्कारसिटी भी है उस रिसोर्स का, scarcity problems gives birth to choice. तो तीनों ऑप्शन सही है इसमें से, तो इसका ऑप्शन होगा answer all of these. Which is the central problem of economy? Central economic problem जो है वो तीन है, पहला व्हाट टू प्रोड्यूस, दूसरा हाउ टू प्रोड्यूस, और तीसरा जो है फॉर हुम टू प्रोड्यूस। देखिए तो उसमें से कौन कौन सा है आपके पास। पहला कह रहा है allocation of resource, optimization utilization of resource, economic development. तो रिसोर्स के देखिए ये भी है कि रिसोर्स का एलोकेशन का मतलब रिसोर्स का बंटवारा कैसे करना है, वो भी है। तीसरा बोल रहा है कि रिसोर्स का जो है यूटिलाइजेशन पूरा का पूरा कीजिए आप, और सी कह रहा है इकोनॉमिक का डेवलपमेंट भी होना चाहिए उसके साथ, तो तीनों है, तो इसका ऑप्शन सही है जो है all of these. To which factor economic problem is basically related to? हमेशा जो है इकोनॉमिक प्रॉब्लम जो है प्रॉब्लम ऑफ चॉइस से रिलेट करता है, क्योंकि हमारे पास जब हमारे पास रिसोर्स का लिमिटेशन है और ह्यूमन वांट्स अनलिमिटेड है, तो उस अनलिमिटेड ह्यूमन वांट्स को हम लोग यूज करते हैं अपने रिसोर्स को यूज करके उसको पूरा करने के लिए। तो देखिए ऑप्शन में कह रहा है, तो फिर आपको चॉइस ही करना पड़ेगा ना वहां पे। तो देखिए तो ऑप्शन ए में जो बोल रहा है वो बोल रहा है चॉइस, तो बेसिकली जो है हमारे इकोनॉमिक प्रॉब्लम जो है प्रॉब्लम ऑफ चॉइस है। Which of the following is a salient features of factors या रिसोर्स? फिर से वही से कि unlimited human wants, limited resources और उसका अल्टरनेटिव यूज। करा है these are limited compare to wants, मतलब रिसोर्स जो है, ये रिसोर्स के बारे में पूछ रहा है, ये रिसोर्स जो है ये तो लिमिटेड है ही हमारे वांट्स के कंपैरिजन में। दूसरा कहता है इसका अल्टरनेटिव यूज भी है, तो दोनों ऑप्शन सही है, ए बी दोनों, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। हाँ देखिए आ गया graph. In the given figure the movement on the production possibility curve, चलिए पीपीसी का कॉन्सेप्ट, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व का कॉन्सेप्ट आपको हम बहुत बार पढ़ा चुके हैं। चलिए सॉल्व कीजिए क्वेश्चन को। देखिए कह रहा है कि in given figure the movement on the production possibility curve from point A to point B shows. ये पॉइंट ए है इधर, ये पॉइंट ए, ये है पॉइंट बी। कह रहा है कि आप अगर पॉइंट ए पे थे तो यहां पे थे इस वाले पॉइंट पे, कह रहा है कि पॉइंट ए, पॉइंट ए यहाँ पे था, पॉइंट बी यहाँ पे है। तो ये जो है अगर कह रहा है कि आप पॉइंट ए से पॉइंट बी की ओर मूवमेंट कर रहे हैं तो वो क्या बता रहा है? तो पॉइंट ए पे थे तो आप एक्स एक्सिस पे यहाँ थे, वाई एक्सिस पे यहाँ थे। जैसे ही पॉइंट बी पे आप आए तो एक्स वाई एक्सिस पे आप यहाँ आ गए, एक्स एक्सिस पे यहाँ आ गए। ये क्या शो कर रहा है कि गुड्स एक्स के प्रोडक्शन को आप यहाँ से बढ़ा के यहाँ किए और गुड्स वाई का प्रोडक्शन जो पहले यहाँ था उसको घटा के आप यहाँ कर दिए। यही शो कर रहा है ग्राफ। इसका मतलब यह है कि गुड्स एक्स का प्रोडक्शन आप बढ़ाए और गुड्स वाई का प्रोडक्शन जो है वाई एक्सिस पे आप उसको घटा दिए। देखिए तो ऑप्शन है, पहला option growth of all resources in the economy, दूसरा है अंडर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्स, तो अंडर यूटिलाइजेशन तो होगा नहीं क्योंकि पीपीसी पे लाई कर रहा है ये पॉइंट, जो कि बताता है रिसोर्स का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन हो रहा है। तीसरा कर रहा है production of more unit of goods X. देखिए तो आप पहले यहाँ थे, प्रोडक्शन हो रहा है ना गुड्स एक्स का मोर पहले से ज्यादा, ये मान लेते हैं यहाँ पे दस गुड्स का प्रोडक्शन हो रहा था तो बढ़ के ये पंद्रह हो गया होगा, तो पांच बढ़ा। And less units of goods Y, तो मतलब गुड्स वाई पे आप यहाँ थे पहले, मान लेते हैं ये बीस था तो उससे घट के आप नीचे आ गए ना, मान लेते हैं दस पे आ गए, तो कौन सा ऑप्शन सही है? सी होगा ना इसका सही आंसर, क्योंकि आप गुड्स एक्स के प्रोडक्शन को बढ़ा रहे हैं और गुड्स वाई के प्रोडक्शन को उससे घटा दे रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा। डी नहीं होगा क्योंकि वो कह रहा है कि गुड्स वाई का प्रोडक्शन आप बढ़ा रहे हैं और गुड्स एक्स का कम कर रहे हैं, तो ये आंसर, ये ऑप्शन गलत है, तो ऑप्शन नंबर सी से सही आंसर इसका। The central economic problem is, तीन इकोनॉमिक प्रॉब्लम होता है सेंट्रल, कौन सा? What to produce, how to produce और फॉर होम टू प्रोड्यूस। पहला how to produce, दूसरा what to produce. इसी को बोलते हैं कि how to distribute produce goods, कि मतलब आपका जो प्रोडक्शन हुआ है उस प्रोडक्शन हुए हुए गुड्स को आप कैसे डिस्ट्रीब्यूट कीजिएगा। तो ये जो ऑप्शन बता रहा है, ये ऑप्शन भी जो है ये इसके बारे में बात कर रहा है, जिसको हम लोग एलोकेशन ऑफ रिसोर्स भी बोलते हैं। तो इसका सही ऑप्शन जो है option number D, all of the above होगा। चलिए, which economy has a coexistence of private and public sector. हमारे economy में economy जो है वो ऑनरशिप के बेस पे तीन प्रकार का होता है, तीन प्रकार का। एक होता है, पहला होता है जिसको हम लोग बोलते हैं economy को अगर हम बताएं कि economy जो है ऑनरशिप के बेस पे तीन प्रकार का होता है। पहला है कैपिटलिस्ट, दूसरा है सोशलिस्ट और तीसरा है मिक्स्ड। यही तीन economy होता है। तो इसमें से कौन कौन पूछ रहा है आपको, देखिए तो तीनों दे दिया ऑप्शन में, पहला बोलता है कैपिटलिस्ट, दूसरा सोशलिस्ट और तीसरा मिक्स्ड। क्वेश्चन पूछ रहा है which economy has a coexistence of private and public sector. तो दोनों का जहां पे, तो प्राइवेट का मतलब होता है कि कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट का मतलब होता है गवर्नमेंट सेक्टर का इंटरफेरेंस, मतलब गवर्नमेंट सेक्टर का डोमिनेंस है वहां पे। तो दोनों का जहां मिक्सचर है, दोनों मिल गया, कैपिटलिस्ट प्लस सोशलिस्ट, तो ये मिक्स हो जाएगा ना। तो इसका सही आंसर जो है कौन सा होगा, इसका सही आंसर मिक्स्ड economy होगा, जहां पे दोनों का एग्जिस्टेंस हो, प्राइवेट का भी और गवर्नमेंट का भी, तो उसको कहते हैं mixed economy.
The main objective of socialist economy is, capitalist economy का मोटिव होता है लोगों का जो है, लोगों से पैसा कमाना, और सोशलिस्ट economy जहां पे गवर्नमेंट जो है डोमिनेट करती है। अगर हम बोलें कि ये कैपिटलिस्ट है, इस कैपिटलिस्ट का मोटिव जो होता है, इसका मोटिव होता है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन का, ये प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के बारे में सोचता है। और अगर हम बोलें सोशलिस्ट economy, तो सोशलिस्ट economy का मेन मोटिव जो होता है ये सोशल वेलफेयर का होता है, लोगों का कल्याण करना, भलाई करना, सरकार का यही काम है। तो पूछ रहा है कि सोशलिस्ट economy का कौन सा मोटिव है। पहला ऑप्शन है मैक्सिमम प्रोडक्शन, नहीं होगा। इकोनॉमिक फ्रीडम, ये भी नहीं, कैपिटलिस्ट economy में ये होता है। अर्निंग प्रॉफिट, ये भी कैपिटलिस्ट economy का है ऑप्शन। तो यहाँ ऑप्शन डी पूछ रहा है कि मैक्सिमम पब्लिक वेलफेयर, कि लोगों का जो है ज्यादा से ज्यादा लोगों का कल्याण करना, तो ऑप्शन सही जो है ये डी होगा। चलिए, in which economy decision are taken on the basis of price mechanism. Price mechanism जो है उसका डिसीजन उस बेस पे लिया जाता है कैपिटलिस्ट economy में, तो इसका सही answer capitalist economy. The slope of production possibility curve falls, ये पीपीसी का है। अगर हम पीपीसी का बताएं आपका, ये प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व है, ये पीपीसी कर्व, ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस, ये इसको इसी प्रकार से बनाते हैं ना। तो ये देखिए बाएं से दाहिने की ओर आ रहा है ये, फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, लेकिन इसका ऑप्शन जो है आपके बुक में गलत दिया हुआ है। अगर आपके पास सैंपल पेपर होगा या बुक होगा तो इसमें देता है कि टॉप से बॉटम, ये गलत आंसर है। इसका सही आंसर जो होता है ये लेफ्ट से राइट की ओर जाता है, इसका सही आंसर जो है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट होगा। ठीक है, next question, production possibility curve, ये पीपीसी का शेप जो है ये किस प्रकार से होता है, ये कॉन्केव नेचर का होता है। ये जो है पीपीसी ये कॉन्केव नेचर का है, और ये कॉन्केव क्यों होता है, क्योंकि मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जो है ये इंक्रीज करने की वजह से इसका शेप जो होता है ये कॉन्केव होता है। तो कौन सा है, concave to the axis, convex होगा नहीं, पैरेलल नहीं होगा, वर्टिकल नहीं होगा। Mention the name of curve which shows the economic problem. तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम को शोज करने वाला जो कर्व है उसका नाम जो है प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व, जिसका नाम पीपीसी बोलते हैं। इसका और एक नाम है जिसको हम लोग प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर भी बोलते हैं, इसको बोलते हैं पीपीएफ। इसका एक और नाम है जिसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन कर्व, ट्रांसफॉर्मेशन कर्व। तो कौन सा इसका ऑप्शन सही होगा, production curve, demand curve, indifference curve. ये टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पे प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व होना चाहिए था, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व। तो इसका सही ऑप्शन जो है ये डी आंसर सही है, production possibility curve. Next question, on the basis of ownership resources economy are. अभी हम बताएं ऑनरशिप के बेस पे economy को तीन भाग में बांटा गया है, एक कैपिटलिस्ट, दूसरा सोशलिस्ट और तीसरा मिक्स्ड economy. तो central planned economy, market economy, mixed economy. तो इसका सही आंसर जो है ऑल ऑफ the above होगा। मार्केट economy हम लोग कैपिटलिस्ट economy को भी कहते हैं, उसका दूसरा नाम कैपिटलिस्ट का ही market economy.
Which of the following is a marginal opportunity cost? Marginal opportunity cost जो है आपको पता होगा कि ये जो है मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, जिसका फॉर्मूला होता है MOC equal to change in goods Y divided by change in goods X. ये चेंज रिप्रेजेंट कर रहा है, डेल्टा रिप्रेजेंट कर रहा है चेंज को। जो आप ये वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है, इस पे जो चेंज कर रहे हैं, जो आप प्रोडक्शन को बढ़ा रहे हैं, तो अगर आप गुड्स एक्स के प्रोडक्शन को बढ़ाते जा रहे हैं तो साथ में गुड्स वाई के प्रोडक्शन को आप लगातार कम करते जा रहे हैं। तो इसी के रेशियो को जो बताता है उसी को बोलते हैं मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। तो कौ-, कौन सा option Y divided by X, कौन सा ऑप्शन, ये सही आंसर ये है, change in goods Y divide by change in goods X. ये बुक में आपका आंसर गलत दिया हुआ है, ये ऑप्शन दिया हुआ है, ये गलत है। अगर आपके बुक में होगा तो आप सही कर लीजिएगा उसको। The alternative name of opportunity cost is, opportunity cost का दूसरा नाम जो है मार्जिनल कॉस्ट है। The reason for which the size of production possibility curve concave towards the origin. अभी हम आपको बताएँ कि प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व जो है ये कॉनकेव इसलिए होता है, ये कॉनकेव जो है इसलिए होता है क्योंकि मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जो है वो इंक्रीज करता है। इसके बढ़ने के वजह से पीपीसी का शेप जो है वो कॉनकेव नेचर का होता है। कॉनकेव का मतलब वो शेप वही डिसाइड करता है कि अगर एमओसी डिक्रीज कर जाएगा तो वो कॉन्वेक्स हो जाएगा। तो देखिए तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, diminishing marginal utility, fixed marginal opportunity cost, rule of variable proportion या राइजिंग मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। तो राइजिंग एमओसी की वजह से, एमओसी इंक्रीज करने की वजह से इसका शेप जो है एमओसी इंक्रीज करने की वजह से पीपीसी कॉनकेव होता है। What is the main causes of all economic problem? Economic problem होने का मेन कारण यही है क्योंकि हमारे, हमारे पास रिसोर्स का लिमिटेशन है, रिसोर्स का स्कार्सिटी है, तो स्कार्सिटी इसका सही ऑप्शन होगा। चलिए ये आपका खत्म होगा सेकंड चैप्टर, जिसमें से हम लोग चैप्टर 1 इंट्रोडक्शन और चैप्टर 2 जो है पीपीसी का सारा कॉन्सेप्ट या economy, सेंट्रल इकोनॉमिक प्रॉब्लम का जो है सारा प्रीवियस ईयर का पूछा हुआ क्वेश्चन कर लिया। चलिए चैप्टर 3 पे, जिसमें हम लोग थ्योरी ऑफ कंज्यूमर बिहेवियर या कंज्यूमर इक्विलिब्रियम जिसको बोलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है which of the following statement is true. कह रहा है कौन सा कथन इसमें से सही है। पहला option utility means want satisfying power, ये सही है। दूसरा utility is a function of intensity of desire, ये भी सही है। Desire of consumption gives birth to utility, ये भी सही है। तो इसका सही आंसर जो है all of these. Which of the following is a characteristics of utility? Utility का कैरेक्टरिस्टिक्स कौन सा है? कहता है यूटिलिटी ये साइकोलॉजिक फिनोमेनन, सही है। यूटिलिटी इज सब्जेक्टिव, ये भी सही है। Utility is a relative concept, तीन, तीनों ऑप्शन सही है, तो इसका सही answer all of these. Who gave the cardinal concept of utility? Utility का कॉन्सेप्ट जो है वो दिए थे सबसे पहले दो इकोनॉमिस्ट थे जो पहले दिए थे, उसका नाम था अल्फ्रेड मार्शल जिसका नाम था अल्फ्रेड मार्शल, जो बोले थे कि हम यूटिलिटी को जो है नंबर में मेजर करेंगे, कार्डिनल नंबर में, कार्डिनल नंबर में। और दूसरा जिनका नाम था हिक्स, जे आर हिक्स, या इसको एलन भी लिखता है कभी कभी, J R Hicks and Allen. तो फर्स्ट बार कह रहा है who gave the cardinal concept. Cardinal का मतलब कार्डिनल नंबर में यूटिलिटी को कैसे मेजर करते हैं, तो कार्डिनल नंबर में देने वाला जो इकोनॉमिस्ट था उनका नाम था अल्फ्रेड मार्शल। तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन में है Marshall. Consumer behaviour studied under, इसको माइक्रो economics में हम लोग स्टडी करते हैं। Which of the following first law of Gossens, first law of Gossen को हम लोग लॉ ऑफ डीएमयू बोलते हैं, जिसका नाम है law of diminishing marginal utility, law of DMU. याद रखिएगा इसको, ये क्वेश्चन पूछ देता है एग्जाम में, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। लॉ ऑफ डीएमयू को ही हम लोग गॉसन्स फर्स्ट लॉ बोलते हैं। दूसरा, which of the following is a true. आपको हम टीयू एमयू का रिलेशन अगर आपको याद होगा तो ये मार्जिनल यूटिलिटी है और ये टीयू है, टोटल यूटिलिटी। आपको याद होगा कि अगर हम यूनिट्स का कंजम्पशन इधर लिखें तो अगर हम जैसे जैसे कोई भी यूनिट का कंजम्पशन करते रहते हैं तो उससे मिलने वाला सेटिस्फैक्शन हर बार डिक्रीज करता है। तो हम मान लेते हैं कि ये अगर 10 था, दूसरे यूनिट पे ये बढ़ के घट के 6 हो गया, ये 5 हो गया, ये 2 हो गया, ये 0 हो गया और ये माइनस टू हो गया। और टी यू हो जाए होता है सम ऑफ एम यू। हम आपको बहुत बार क्लास में पढ़ा चुके हैं कि sum of M U equal to T U. तो सम सारे का एम यू को जोड़ दीजिए तो टी यू हो जाएगा, तो 10 6 16 5 21 2 23, ये 23 और ये हो जाएगा 21। पूछ रहा आपको क्वेश्चन में, इसका रिलेशन ये है कि जब तक जो है ये एम यू ये पॉजिटिव रहता है, यहां तक ये पॉजिटिव है, तब तक टी यू जो है इंक्रीज करता है। देखिए टी यू बढ़ रहा है, 10 से बढ़ के 16, 16 से बढ़ के 21, 21 से बढ़ के 23, यहां तक वो बढ़ा। उसके बाद बढ़ने के बाद यहां पे जैसे ही वो जीरो हुआ, यहां पे आके ये कांस्टेंट हो गया, ठीक है। उसके बाद एम यू जो है घट गया, एम यू जो है निगेटिव हो गया, तो टी यू जो है वो घटना स्टार्ट कर दिया, है ना। टी यू डिक्रीज करने लगा, टी यू डिक्रीज करना स्टार्ट कर दिया। तो इसका रिलेशन ऐसे बताते हैं हम लोग कि जब तक एम यू जो है वो पॉजिटिव है, ये 10 में पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, उसके बाद ये जीरो हो गया, ये माइनस टू हो गया, तो जब तक ये पॉजिटिव है टी यू इंक्रीज कर रहा है, 10 16 21 23। जैसे ही वो जीरो हुआ, जहां पे एम यू जीरो होता है टी यू अपने मैक्सिमम पे होता है, कांस्टेंट आगे मैक्सिमम पे होता है। जैसे ही एम you negative हो जाता है टी यू जो है वो अब देखिए 23 से घट के 21 हो गया, घटना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो पूछ रहा आपको क्वेश्चन में रिलेशनशिप, कहता है T U increases till M U is positive, तो सही है, जब तक एम यू ये पॉजिटिव है नंबर्स में तब तक टी यू जो है वो इंक्रीज कर रहा है।
करा T U is maximum when M U is equal to zero. जब एम यू जो है ये जीरो है, टी यू अपने मैक्सिमम पे सबसे ज्यादा है तेईस। देखिए तीसरा ऑप्शन बोल रहा है कि T U declines when M U is negative. करा एम यू जब निगेटिव है तो टी यू जो है वो डिक्लाइन करना स्टार्ट करे। देखिए टी यू घट गया तेईस से इक्कीस, तो तीनों ऑप्शन सही है इसमें से, ऑल ऑफ these. करा how to calculate marginal utility. Marginal utility का दो फॉर्मूला, पहला कहता है T U N minus T U N minus one, दूसरा formula M U equal to, M U equal to change in T U divided by change in quantity. तो कौन सा आपको पूछ रहा है? देखिए तो पहले ऑप्शन में ये वाला सही है, change in T U divided by change in quantity. When T U becomes maximum, जब टी यू मैक्सिमम पे होता है तो एम यू जो है वहां पे जीरो होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही है? जीरो। कहता है who basically propounded the concept of law of equi marginal utility. तो इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी जो है वो गॉसन्स के द्वारा दिया गया था। पहला स्लोप ऑफ बजट लाइन, तो बजट लाइन का जो स्लोप होता है, बजट लाइन का स्लोप वो बताता है कि price of goods X divided by price of goods Y, जो कि निगेटिव में होता है। तो देखिए तो कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए सही है कि प्राइस जो है गुड्स एक्स का और गुड्स वाई के रेशियो को बताता है बजट लाइन, या उसी का नाम है price line. Indifference curve is, indifference curve जो है वो कॉन्वेक्स होता है इंडिफरेंस कर्व, और इसका कॉन्वेक्स होने का ये कारण होता है कि ये कॉन्वेक्स होने का कारण ये है कि एमआरएस जो है मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन, वो जो है एमआरएस जो है वो डिक्लाइन करता है। एमआरएस के डिक्लाइन करने की वजह से जो है क्या होता है, आपका इंडिफरेंस कर्व जो है वो कौन से नेचर का होता है, ये कॉन्वेक्स। तो देखिए तो कौन सा कह रहा है इसमें, convex to the origin, concave to the origin, both and B, तो पहले ऑप्शन सही है, ये कॉन्वेक्स होता है। यूटिलिटी इज रिलेटेड टू, पहला है यूजफुलनेस, दूसरा है मॉरलिटी, तीसरा सेटिस्फैक्शन ऑफ ह्यूमन वांट्स, तो ऑल ऑफ these इसका answer. Utility can be measured by, utility को हम लोग मेजर करते हैं मनी में, एक्सचेंज ऑफ गुड्स में नहीं करते हैं, वेट ऑफ गुड्स में नहीं करते हैं, तो इसका मेजरमेंट मनी में ही होता है। Law of equi marginal utility is, इसको बोलते हैं law of substitution. Indifference curve slope, indifference curve का जो स्लोप होता है ये बताता है कि एमआरएस जो है वो डिक्लाइन कर रहा है। Marginal rate of substitution MRS equal to change in goods Y divided by change in goods X. ये बताता है कि गुड्स वाई जो है उसमें चेंज कर रहे हैं, इधर घटा रहे हैं, तो गुड्स एक्स में हम लोग इधर गेन कर रहे हैं, गुड्स एक्स में हम लोग गेन कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इसी के रेशियो को change in goods Y divided by change in goods X के रेशियो को एमआरएस बोलते हैं। तो कह रहा है अच्छा ये और ये स्ले-, ये जो शेप है ये बता रहा है कि ये बाएं से दाहिने क्यों आ रहा है ना, इसको कहते हैं फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। देखिए तो क्या बोल रहा है, from right to left, from left to right, ये ऑप्शन सही है, from left to right. The ability to satisfy human wants in a goods is called utility.
The additional, the addition of utility obtained from all unit of goods is called. कहता है जितना आप गुड्स का कंजम्पशन किए उस सारे गुड्स से जो आपको सेटिस्फैक्शन मिला, यूटिलिटी मिला, उसको सेटिस्फैक्शन को हम लोग कहते हैं, सारे गुड्स के कंजम्पशन को जोड़ दीजिए तो उसको कहते हैं टीयू। जितना कंजम्पशन किए sum of all the utility is called total utility. क्या बोलते हैं इसको? Total utility. Sum of all the utility, sum of all the utility, ठीक है। Question number 18, who propounded the ordinal utility theory. अभी हम आपको बताए थे कि यूटिलिटी को जो है कौन कौन डिफाइन किए थे। फर्स्ट बार अल्फ्रेड मार्शल बताए, अल्फ्रेड मार्शल वो बताए कार्डिनल नंबर में मेजर करेंगे, कार्डिनल नंबर में, इसीलिए इसको बोलते हैं cardinal approach, cardinal utility approach, cardinal approach. और क्योंकि इनका नाम जो कि बोले कि हम नंबर में नहीं मेजर करेंगे, हम उसको रैंक देंगे, तो इसका नाम था हिक्स एलन, जो कि रैंक के बारे में बात करते हैं, सेटिस्फैक्शन के बारे में बात करते हैं, प्रीफरेंस देने के बारे में बात करते हैं, तो वो नंबर में नहीं, वो बोले हम लोग मेजर करेंगे रैंक में। तो पूछ रहा है आपको ऑर्डिनल के बारे में, तो इसको हम लोग बोलते हैं ऑर्डिनल यूटिलिटी, ऑर्डिनल यूटिलिटी। तो ऑर्डिनल यूटिलिटी का कॉन्सेप्ट जो है, ऑर्डिनल यूटिलिटी का कॉन्सेप्ट जो है वो दिया गया था किसके द्वारा? हिक्स एंड एलन के द्वारा। देखिए Hicks and Allen option. The propounder of law of diminishing marginal utility is, अभी हम आपको बताए लॉ ऑफ डीएमयू को देने वाला जो था उसका नाम था गॉसन, तो कौन सा ऑप्शन होगा? Gossen. Consumer equilibrium takes at a point where, कहता है कंज्यूमर तभी जो है इक्विलिब्रियम में होता है जितना वो प्राइस खर्च करता है, जिसको हम लोग पीएक्स बोलते हैं, और उससे मिलने वाला यूटिलिटी को हम लोग बोलते हैं मार्जिनल यूटिलिटी। जहां पे प्राइस और मार्जिनल यूटिलिटी दोनों बराबर हो जाएगा वहीं पे जो है कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में होता है। तो क-, कहां पे देखिए तो बोल रहा है कि प्राइस इक्वल टू एम, ये बोल रहा है ना, तो ऑप्शन नंबर ए सही, बाकी इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। यहाँ कह रहा है M U less than price, M U greater than price, मतलब जितना वो प्राइस, जितना वो पैसा खर्च करता है उससे वो चाहता है कि हम उस पैसे को खर्च करके जो है मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन ऑब्टेन कर सकें, गेन कर सकें, इसीलिए ये ऑप्शन ए नंबर सही है। The capacity of a commodity to satisfy human wants is called, पता है आपको कि ह्यूमन वांट्स को जो सेटिस्फाई करता है उसको हम लोग बोलते हैं utility. For the maximum satisfaction of consumer, कह रहा है कि कंज्यूमर के मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन के लिए क्या जरूरी है? Marginal utility of goods should be, अभी हम आपको बताएं कि मार्जिनल यूटिलिटी जो है वो जहां प्राइस के बराबर हो जाए तो वहीं पे जो है हम लोग कंज्यूमर जो है सेटिस्फाई हो जाता है, उसको मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन बोलते हैं और उसी को कंज्यूमर इक्विलिब्रियम बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। ऑप्शन नंबर बी बोल रहा है marginal utility of goods should be greater than, ये नहीं होगा। There is a no relationship, ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर ए सही है इसका।
When marginal utility is negative then T U is, अभी हम आपको बताया कि एम यू जब निगेटिव हो जाता है तो टी यू जो है वो फॉल करना स्टार्ट कर देता है, स्टार्ट डिक्रीजिंग का मतलब घटना स्टार्ट कर देता है। According to law of equi marginal utility, कह रहा है कि इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी का मतलब वन कमोडिटी के केस में M U A by P A equal to M U B by P B. देखिए इसी ऑप्शन वही है, देखिए इसको उल्टा पुल्टा कर दिया, सिर्फ M U A by M U B इसको इधर कर दिया है और पी ए को उठा के यहाँ दे दिया है। दोनों ऑप्शन सही है। आप पढ़े थे ना, याद है आपको, पढ़े होंगे कि M U X second goods के केस में by P X equal to M U Y by P Y, यही ऑप्शन है, इसका नाम सिर्फ चेंज कर दिया है, एक्स के जगह पे यहाँ पे ए लिख दिया है और यहाँ पे वाई के जगह पे बी लिख दिया है, और इसी ऑप्शन को वो उधर से सिर्फ मॉडिफाई कर दिया उसको, जिसको सिंप्लीफिकेशन बोलते हैं मैथ्स में, और कुछ नहीं है इधर का उधर। तो दोनों ऑप्शन सही है, both A and B. According to Marshall utility को हम लोग कैसे मेजर करते हैं, मनी में भी और इसको कार्डिनल नंबर में भी। तो दोनों option both A and C, ये भी ऑप्शन सही है, ये भी सही है। ये मनी में मेजर नहीं करते हैं, ये बात गलत है। मनी में हम लोग मेजरमेंट करते हैं तो मेजरमेंट में मनी में भी हो सकता है, और दूसरा मेजरमेंट जो है हम लोग कार्डिनल नंबर में करते हैं, जिसको हम लोग कार्डिनल यूटिलिटी भी बोलते हैं। This is required for a budget set. करा बजट सेट के लिए आपको पता होगा कि बजट सेट या बजट हम लोग जो कहते हैं कंज्यूमर का बजट, वहां पे दो गुड्स का होना जरूरी है, उसके लिए कंज्यूमर को कुछ इनकम भी होना चाहिए, वो भी जरूरी है। देखिए लिख रहा है कलेक्शन ऑफ बंडल्स, तो बंडल में दो गुड्स होता है जिसको हम लोग बंडल बोलते हैं। प्रिवेलिंग मार्केट प्राइस, कुछ ना कुछ उसका प्राइस होना चाहिए, और कंज्यूमर के पास इनकम होना चाहिए जो उसका टोटल इनकम, जिसको बजट बोलते हैं। तो तीनों जरूरी है, इसका सही ऑप्शन जो है all of the above. In diminishing rate of substitution, कह रहा है कि डिमिनिशिंग रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन का मतलब ये बता रहा है लॉ ऑफ डीएम, ये एमआरएस के बारे में कि मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन जो है वो डिक्रीज करता है। उसके डिक्रीज करने में क्या कारण, आपको पता है ना, एमआरएस हम लोग तभी निकालते हैं जब हम लोग गुड्स एक एक्स का कंजम्पशन या गुड्स वाई का कंजम्पशन, मतलब दो गुड्स का कंजम्पशन करते हैं। एक गुड्स का कंजम्पशन जब हम लोग बढ़ाते हैं तो दूसरे गुड्स का कंजम्पशन जो है हमको कम करना पड़ता है। तो दूसरे गुड्स के कंजम्पशन को घटाने के लिए या एक गुड्स के कंजम्पशन को बढ़ाने, जो दोनों का सेक्रीफाइस और गेन का रेशियो है equal to gain divided by sacrifice, यही बोलते हैं इसको। तो देखिए कौन सा बोल रहा है, more of goods one less of goods two, more of both है, ये गलत है, तो इसका सही ऑप्शन तो डी नंबर होगा, both A and B both. Utility in economics means want satisfying power of a commodity, pleasures, happiness, usefulness. Utility का मतलब होता है want satisfying power of a commodity.
The slope of indifference curve shows, कह रहा इंडिफरेंस कर्व शो करता है किसको स्लोप, ये इंडिफरेंस कर्व है तो ये इंडिफरेंस कर्व जो है किसको शो करता है, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन को। ये इधर सेक्रीफाइस, ये इधर गेन, एक्स एक्सिस पे गेन, वाई एक्सिस पे सेक्रीफाइस। तो और ये एमआरएस का डिक्रीज करने के कारण से होता है ना, एमआरएस डिक्रीज करता है तभी, तो एमआरएस डिक्रीज करने, तो देखिए तो यहाँ डिमिनिशिंग ये तो होगा नहीं, तो डिमिनिशिंग यहाँ एमआरएस लिखना चाहिए था इसको, डिमिनिशिंग एमआरएस तभी ऑप्शन जो है वो पूरा ऑप्शन सही है, लेकिन ऑप्शन इसका बी सही है, डिमिनिशिंग एमआरएस लिखना चाहिए था इसको यहाँ पे। चलिए ये तो होगा नहीं, डी ऑप्शन भी नहीं होगा, marginal utility. Consumption of every additional unit of a commodity brings utility, कह रहा है कि जैसे जैसे आप एडिशनल यूनिट का कंजम्पशन करते रहते हैं तो उससे मिलने वाला यूटिलिटी या सेटिस्फैक्शन हर बार कम होता रहता है ना, तो इसका मतलब घटना, इसका मतलब हर बार डिमिनिश करता है, इसी को बोलते हैं कि हर बार जब आप कमोडिटी का कंजम्पशन बढ़ाते हैं तो उससे मिलने वाला यूटिलिटी या सेटिस्फैक्शन हर बार जो है वो कम होता है। The ratio of exchange between goods two goods in indifference curve analysis is shown by, कह रहा है कि दो गुड्स को जो है आप शो करते हैं किस पे किस पे, प्राइस लाइन पे भी, इंडिफरेंस कर्व, इंडिफरेंस मैप। तो लेकिन आपको याद होगा कि ये इंडिफरेंस मैप है, इंडिफरेंस कर्व है, और उस इंडिफरेंस कर्व में जब हम लोग उसको बजट लाइन जो आप पढ़े थे, आपको याद होगा ये बजट लाइन है, और ये इक्विलिब्रियम तभी होता था जब वहाँ पे जो आपका price of goods X divided by price of goods Y और इसके अलावा जो आपका एमआरएस है, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन, दोनों बराबर होना चाहिए। तो प्राइस लाइन भी है, इंडिफरेंस कर्व भी है, इंडिफरेंस मैप नहीं होना चाहिए। तो उस हिसाब से जो है इसका ऑप्शन जो है, अगर आप बजट लाइन बोलें तो बजट लाइन जो है इसका सही आंसर होना चाहिए। क्या कर रहा है, ratio of exchange between two goods, दोनों गुड्स के एक्सचेंज का ratio in indifference curve analysis is shown by, हाँ तो, तो बजट लाइन को दिखाता है, तो ऑप्शन उस हिसाब से तो ऑप्शन नंबर ए सही है इसका आंसर। हम आपको इक्विलिब्रियम करके दिखा दिया ये कि इक्विलिब्रियम जो है उस केस में जहां पे price of goods X divided by price of goods Y equal to MRS है। चलिए, according to Marshall is the sum is the unit of measurement of utility. कह रहा है कि मार्शल के हिसाब से जो हम लोग यूटिलिटी का मेजरमेंट करते हैं वो तो कार्डिनल नंबर में करते हैं, लेकिन उसका मेजरमेंट हम लोग मनी में भी करते हैं। तो कह रहा है यूटिल्स में नहीं होगा, मीटर्स में नहीं होगा, मनी में, ये सही आंसर है, मनी, मनी में हम लोग मेजरमेंट करते हैं। When total utility is fixed the marginal utility is, TU fixed का मतलब टीयू कांस्टेंट के बारे में बात कर रहा है, मतलब टीयू जो है अपने मैक्सिमम में पहुंच के वो कांस्टेंट होता है। ये यहाँ पे अगर फिक्स्ड के जगह पे अगर कांस्टेंट वर्ड यूज करता, कांस्टेंट या इसको इसके जगह पे ये मैक्सिमम वर्ड भी यूज करता, ये यहाँ पे मैक्सिमम वर्ड भी यूज करता, तो फिक्स नहीं करके मैक्सिमम यूज करना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा होता। तो फिक्स भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, फिक्स का मतलब वो कांस्टेंट है। इसका मतलब जब जो है टी यू जो है अपने मैक्सिमम पे होता है तो एम यू जो है, एम यू जो है वो वहाँ पे जीरो होता है। तो देखिए एम यू है फर्स्ट ऑप्शन में zero. The want satisfying capacity of a commodity is called utility. Marginal rate of substitution indicated by MRS जो है वो उसको जो है उस एमआरएस को इंडिकेट जो करता है उसको हम लोग बोलते हैं इंडिफरेंस कर्व, जिसका शेप होता है ऐसे करके, और ये शेप जो है इंडिफरेंस कर्व की वजह से ही ये शेप जो है कॉन्वेक्स नेचर का होता है, ठीक है। तो क्या इसमें लिखा है कि मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन जो है वो स्लोप ऑफ इंडिफरेंस कर्व को बताता है, ठीक है। <coughs> ये आईसी और ये जो है कॉन्वेक्स होता है। Question number 36, from which of the following is the slope of indifference curve measured? Indifference curve जो है अभी हम आपको बताएं कि एमआरएस के डिक्रीज करने की वजह से जो इंडिफरेंस कर्व का स्लोप होता है वो जो है कॉन्वेक्स होता है। इंक्रीजिंग एमआरएस होगा नहीं पहला, मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन ये भी नहीं होगा, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन ये सही है कि मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन की वजह से, लेकिन यहाँ पे उसको लिखना चाहिए था कि marginal rate of substitution decrease भी करता है, तभी ये ऑप्शन जो है पूरा का पूरा सही है। डिक्रीजिंग एमआरएस की वजह से जो है इंडिफरेंस कर्व का स्लोप जो है वो कॉन्वेक्स नेचर का होता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही ऑप्शन है। ये तो सरासर गलत है, ये कभी नहीं होगा। Option number 80, budget line indicate. Budget line जो है ये बजट लाइन है, आपको बताए थे बजट लाइन इस प्रकार का होता है, और ये बजट लाइन ये बताता है कि प्राइस जो है, ये अगर बजट लाइन है तो इसको जो शेप बनाते हैं आप इस प्रकार से, तो ये budget line price of goods X और प्राइस ऑफ गुड्स वाई के रेशियो को बताता है। तो गुड्स एक्स और गुड्स वाई के रेशियो को हम लोग बोलते हैं प्राइस रेशियो। देखिए तो ऑप्शन नंबर ए इसका price ratio, price of goods X divide by price of goods Y, दोनों के रेशियो की हम लोग प्राइस लाइन या बजट लाइन उसी का नाम, ठीक है। तो तीन चैप्टर तक आज हम लोग एमसीक्यू कर ले, जिसमें आपका 80 एमसीक्यू है टोटल। अगर आप इस एमसीक्यू को आप ध्यान से समझ के, हम आपको पूरा का पूरा समझा दिए अच्छे से, आप इस वीडियो को देखिए आप, और अगले सेशन में जो हम लोग करेंगे नेक्स्ट 3 टू 4 चैप्टर का एमसीक्यू करेंगे, जिसमें आपका डिमांड होगा, सप्लाई होगा, कॉस्ट, प्रोडक्शन, ये सब चैप्टर का हम लोग, या इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। तब तक आप इस एमसीक्यू के सेशन को देखिए और एंजॉय कीजिए और अच्छे से पढ़िए इसको, तभी आपका एग्जामिनेशन जो है में अच्छे से प्रिपरेशन हो जाएगा। क्योंकि आपका एमसीक्यू जो है 100 में से 50 नंबर का, 50 बाय 50 आपको लाना है, पूरा का पूरा फुल स्कोर, तभी जो है आप जो है अच्छा स्कोर कर पाइएगा बिहार बोर्ड के लिए स्पेशली। और 100% गारंटी है, इसी सब में से क्वेश्चन आता है। प्रीवियस ईयर का जितना बिहार बोर्ड में पूछा हुआ क्वेश्चन है उसी में से क्वेश्चन को वो पिकअप करता है, और क्वेश्चन डायरेक्टली अगर आप इसको सॉल्व किए रहिएगा तो एग्जामिनेशन में बैठिएगा तो सब लगेगा कि आपको हम पहले बनाए हुए हैं क्वेश्चन, आप धड़ाधड़ क्वेश्चन बना दीजिएगा, उसमें कोई डिफिकल्टी नहीं होगा। तो चलिए नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं हम लोग। हम लोग 3 चैप्टर का एमसीक्यू कर चुके, आप लोग देखिए इसको।
नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर से, फोर्थ चैप्टर से। तब तक के लिए जय हिंद। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। थैंक यू। अच्छे से पढ़िए, keep studying, all the best.